ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। aloo gobi matar की सब्ज़ी का नाम सुनते ही हम सभी के मुंह में पानी आने लगता है। आज मैं आपके साथ इसी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, बट ख़ास बात यह है कि इसमें आज हम प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। आप इसे कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हो, चाहे घर में गेस्ट आ जाए, कुछ स्पेशल फंक्शन हो या नॉर्मल डेज़ पे भी बनाकर तैयार कर सकते हो। आपकी और आपकी पूरी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बिना देर किए आज की सुपर डिलीशियस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल लिया है। आप जो भी तेल खाते हो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हमें इसमें गोभी डालना है। तो यहाँ पर ना मैंने गोभी को थोड़े बड़े टुकड़ों में कट करके और इसे अच्छे तरीके से पानी में दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लिया। इसे डाल देंगे। ध्यान रखें ना कि आप गोभी को थोड़े बड़े टुकड़ों में ही कट करें, इससे सब्जी दिखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी टेस्टी भी होती है। अब यहाँ पे आती है सबसे इंपॉर्टेंट टिप। अक्सर प्रॉब्लम ये आती है ना कि जब भी हम सब्जी बनाते हैं आलू गोभी की, तो गोभी सब्जी में पूरे तरीके से घुल जाती है, उसके पीसेस अच्छे तरीके से नहीं दिखते हैं। तो आपको इसे बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं चलाना है, ढक करके मीडियम फ्लेम पे बढ़िया तरीके से गोल्डन होने तक भून लेना है। इस बात का खास ध्यान रखें कि जब आप गोभी को भूनें तो आप इसे बीच-बीच में चलाते रहे ताकि वो तले में लगे नहीं। तो यहाँ पर ना गोभी बहुत अच्छे तरीके से गोल्डन हो गया, इसे मैंने निकाल लिया। और अब इसी कढ़ाई में हमें आलू को भुनना है। तो मैंने एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डाला है क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का सा ना गोल्डन की कोटिंग आने तक भुनना है। जब इस तरीके से आलू और गोभी को भून करके डालते हैं ना तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए आलू भी हमारा बहुत अच्छे तरीके से गोल्डन हो चुका है, हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो बस अब हम इसे निकाल लेंगे और चलिए फटाफट से प्रिपेयर करते हैं अपनी सब्जी की ग्रेवी। इसके लिए मैंने यहाँ पे तकरीबन एक चम्मच सरसों का तेल और लिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हमें इसमें ज़रा सा हींग डालना है। हींग से सब्जी में फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और प्लस डाइजेशन के लिए ये काफ़ी अच्छा होता है। इसी के साथ मैंने इसमें एक सूखी लाल मिर्च ऐड की है, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा डाला है। इसे हल्का सा क्रैकल करेंगे ताकि इसका एक बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। इसके बाद मैंने इसमें डाला है टमाटर, अदरक का और हरी मिर्च का पेस्ट। दो बड़े टमाटर थे और इसी के साथ स्वाद अनुसार आप हरी मिर्च ले लें और एक इंच अदरक का टुकड़ा था जिसका मैंने पेस्ट ऐड कर दिया है। अब क्योंकि मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ इसलिए मैंने प्याज लहसुन नहीं ऐड किया है। अगर आप प्याज लहसुन ऐड करना चाहते हो तो आप पहले प्याज और लहसुन को डाल करके भून लें, इसके बाद आप इसमें टमाटर का पेस्ट डालें। टमाटर को हमें कुछ मिनट के लिए भून लेना है, एक से दो मिनट के लिए, ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। इसके बाद हमें इसमें मसाले डालने हैं। मसालों में मैं कोई ख़ास मसाला नहीं ले रही हूँ, बहुत ही बेसिक से मसाले ले रही हूँ जो हम नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, किचन किंग मसाला लिया है आधी छोटी चम्मच, स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर आप ऐड कर सकते हैं जैसा तीखा आप पसंद करते हैं।
इसी के साथ मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। इस बात का ध्यान रखिए कि जब हमने आलू और गोभी को भुना था ना, उस वक्त हमने उसमें नमक नहीं ऐड किया था, तो इस वक्त आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना है। मसालों को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भुनना है ताकि वो अच्छे तरीके से भुने जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाए। सारे मसालों को मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से मिला दिया। इसी के साथ ना मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच मैगी मसाला। इससे सब्जी में बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, तो आप ज़रूर से ऐड करिए। इसे भी अच्छे तरीके से मिला देंगे और लो फ्लेम पर ही मसालों को अच्छे तरीके से भुनेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से पक करके तैयार हो जाए। वैसे तो हमने इस सब्ज़ी को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, बट ट्रस्ट मी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। जैसे हम शादियों में या ढाबा वाले aloo gobi matar की सब्ज़ी खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही स्वाद होता है। तो मसाले ना जब हल्का सा भुन गए तो मैंने इसमें हरी मटर डाल दी है। हरी मटर को मैंने हल्का सा पहले ही डाला है ताकि वो ना अच्छे तरीके से पके और सारे फ्लेवर्स को ना अपने अंदर अच्छे तरीके से ले ले। तो इसे बढ़िया तरीके से मिला देने के बाद मैंने इसका ढक्कन लगा दिया और ढक करके ही ना मैंने मसालों को अच्छे तरीके से भून लिया। इस बात का ध्यान रखिए कि जब मसाले भुनेंगे ना तो आप उसे बीच-बीच में चलाते रहे, क्योंकि अगर आप उसे चलाओगे नहीं ना और अगर वो तले में लगना शुरू हो जाएगा तो मसाले जल भी सकते हैं। तो मसालों से बहुत ही लाजवाब खुशबू आ रही थी, काफ़ी अच्छे से ऑयल भी रिलीज़ कर रहा था। तो अब इस टाइम पर ना मैंने इसमें भुने हुए आलू और गोभी डाल दिए हैं। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला देना है। और अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट काम, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ज़्यादा और बहुत जल्दी जल्दी मिक्स नहीं करना है, क्योंकि गोभी अगर टूट गए ना तो सब्ज़ी वो अच्छे नहीं लगेंगे। इसलिए हल्के हाथों से इसे चलाएँ और इसे बढ़िया तरीके से भुनें ताकि जो आलू और गोभी है ना वो हर फ्लेवर को अपने अंदर अच्छे तरीके से ले ले और बढ़िया तरीके से भुन करके तैयार हो। जब आलू और गोभी अच्छे तरीके से भुनेगा, सारे फ्लेवर्स को अपने अंदर लेगा ना, तो इससे सब्जी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आएगा। तो तकरीबन मुझे छः से सात मिनट लग गए इसे भुनने में। और अब हमें इसमें डालना है पानी। तो ये टोटली आप अपने अनुसार डालें, जैसी ग्रेवी आप अपनी सब्जी की रखना चाहते हैं उस अनुसार, और बस इसे अच्छे तरीके से मिला दें। अब इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है, बस इसका ढक्कन लगा करके और मीडियम फ्लेम पर ना इसे आराम से बॉईल होने दें। तो मीडियम फ्लेम पर मैंने इसे तीन से चार मिनट तक आराम से बॉईल होने दिया और अब इससे ना बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त खुशबू आ रही है और सब्ज़ी आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट है। अगर आप थोड़ी सी ड्राई सब्ज़ी बनाना चाहते हो ना तो आप थोड़ा पानी कम डालना। लास्ट में मैंने इसमें कटी हुई हरी धनिया की पत्ती डाल दी है, क्योंकि इसके बिना तो हमारी सब्ज़ी अधूरी है। आइए हमारी गर्मा गर्म aloo gobi matar की लाजवाब सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है और वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा मेहनत के, बिना किसी एक्स्ट्रा मसाले के। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। आप इसे चावल के साथ या रोटी पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। उम्मीद है आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से शेयर करिएगा। मिलूंगी आपसे ऐसी ही किसी दूसरी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching this video.